हेलो फ्रेंज कैसे है आप लोग मेह इंस दीप और अजका विडियो है 10ology का unboxing प्लास review so friends चलिए आज का विडियो शूर्ण करते हैं सोफिरेंज यहैं 10ology का Detail Unit friends इस phone को मैंने पहले ही अनबक्स किया होगा था फिर से आपको दिखा देता हुँ अनबक्स करके प्रेंस आमको बॉक्स में पहले यूपर तो फोन मिल जाता है इसको साइड में रखते हैं और देखते हैं नीचे क्या का मिलता है फ्रेंस यह एक बेसिक लिफ्टलेट है जिसमें आमको कुछ की स्पेसिफिकेशन मेंशन के हैं वह है यह फोन 464 GB का है इसमें 13 MP का रियर कैमेरा है और 16 MP का फ्रॉंट कैमेरा है इसका बैटरी है और 3910 इमिच लगबग 4000 इमिच का फ्रेंस इसमें जो प्वेसरी उसकी आ गया है वह स्नैपड्रागन 626 इसमें हम दो सिंग लागा सकते हैं फिंगर्पेंस स्कैनर है 5.5 इंच से में जेक्टर टूल एक पावर ब्रिक जिसका रेटिंग है 5 वोल्ट 2 MP और फ्रेंस इसमें हमको एक यूस्बी टाइप ए वाला चार्जिंग केबिल मिल जाता है केबिल के लंबाई भी बहुत है तो आपको इसमें कोई शिकाइज नहीं होगी तो फ्रेंस अब सब कुछ साइड में रखते हैं अब आते है दारेक्ट फोन के ऊपर है इस फोन को हाथ में लेने से जो हमको मैसुस होता है यह मेटल बॉडी और फ्रेंस इसमें 4000 इमेच के बैर्टरी होने के जूद भी हमको यह फोन आपरी जी फ्रेंस इस फोन में हमको एक लाइट और फरेंस पून के पीछे हमको एक 13 प्लस 16 मिडेगा प्रिक्सल का कैमेरा सिट अब मिलता है और उसके नीचे हीटिक fingerprint scanner और उसके right side में एक two-tonality flash मिलता है और इसके उपर नीचे कुछ antenna bands है और friends इस phone के front में था हमको बड़ी-बड़ी bezels दिखने के मिलता है Friends इस phone में हमको 16 is to 9 aspect ratio का 5.5 inches का screen मिलता है और इसके resolution है full HD और इस phone के bottom में हमको एक charging port एक microphone के रिल मिलता है और friends एक speaker का grill friends और इस phone के right side में हमको एक volume rocker मिलता है और और इस phone के जो उपर वाला पार्ट है उसमें हमको सिर्फ एक headphone के लिए जैक मिलता है और फ्रेंज इस phone के left side के पार्ट में एक सिम्ट्रे मिलता है आया देखते हैं यह कौन सा सिम्ट्रे है Friends यह एक hybrid sim slot है इसमें हम एक micro sim और एक nano sim लगा सकते हैं या फिर एक nano sim और एक HD gun लगा सकते हैं और फ्रेंज दिया तो 464 GB वाला वेरियंटे तो फिर आपको HD cut के जरूरत नहीं भी पर सकते हैं Friends अब आते हैं इस phone में जो हमको software प्रोफट किया गया है Friends मैंने पहले ही कहा दा कि मैंने इस phone को setup कर लिया है मैंने fingerprint इस सेट कर लिया है आये देखते हैं इसका fingerprint क्यासा responsible यह मैंने मेरे सब हाथ पीछे हैं यह मैंने टैप किया यह मैंने टैप किया और टैप किया और फ्रेंज फिंगर्पिंस तो responsive है और फास्ट है नहीं कि अल्ट्रा फास्स नहीं है और फ्रेंज यह एक Amazon का फोन है तो फिर फ्रेंज इसमें आपको ब्लॉटर की तरह सिर्फ Amazon के एप सी मिलता है और कुछ ज्यादा नहीं मिलता इसलिए यह अल्मोस्ट क्लोस्ट टू स्टॉक अंड्रोड और यह एक अच्छी बात है और फ्रेंज आए देखते हैं इस फोन में हमको सॉट्टर का कौंसा फर्शन विलता है यानि कि कौंसा एंड्राइट वर्शन विलता है फ्रेंज इस फेंड्राइट वर्शन है वह 7.1.2 और जो स इसका जो 1.6 GB है वो यूज किया हुआ है जैनि कि जो यूज हुआ है और फ्रेंज हाँ इस फोन का जो फ्रॉंट में जो फ्रॉंट का है वह 16 मेगडेशल का और फ्रेंज फ्रॉंट में भी एक LED फ्लेश मिलता है जिससे हम लो लाइट में आच्छी फोटो खीश सकते हैं औ जो नहीं मैं आपको अभी पांट का जो रियर कैमेरा है और फ्रेर्स फ्रॉंट कामेरा है उससे छूट किया जाने वाला कुछ फाटो्ष और वीडियोंड दिखाता हूं हैर ओधकten kritि Lilian प्रेंज यह जो वीडियो है यह टेन और जीक का फ्रांट कैमेरा से शूट हो रहा है फ्रेंज इसका फ्रांट कैमेरा तो 16 मेगा पिक्सल का है तो फिर फ्रेंज आपको clarity बहुत ही अच्छी मिल जाती है इस budget में तो फिर फ्रेंज अब देखी सकते हैं इस phone के front camera के साथ कैसा शूट हो रहा है और फ्रेंज यह वीडियो भी afternoon condition में ही शूट हो रहा है तो फिर फ्रेंज अब देखी सकते हैं इसका front camera कैमेरा कैसा perform कर रहा है फ्रेंज इस career camera के तरह इसका front camera में भी कोई stabilization यूज नहीं किया गया है तो फिर फ्रेंज में आपको दिखा देता हो कोई stabilization नहीं है और फ्रेंज आप इस budget में stabilization एक्सपे भी नहीं कर सकते हैं मैंने पहले ही बताया है फ्रेंज यह है 10 और G के front camera से रिकाठ होने वाला वीडियो फ्रेंज यह जो वीडियो है यह 10 और G कारियर कैमेरा से shoot हो रहा है तो फ्रेंज आप देखी सकते हैं इस career camera वीडियो में कैसा perform कर रहा है फ्रेंज यह तो afternoon condition है तो फिर आप चारो तरब देखी सकते हैं फ्रेंज मैं आपको वाक करके भी दिखा देता हूँ कि इसमें कोई stabilization है की नहीं फ्रेंज तो आप जानते हैं कि इसमें कोई stabilization की use किया नहीं गया है ना EIS ना OIS तो फिर और फ्रेंज आप इस budget में stabilization एक्सपे कि आप बिना शेक किये हुए अपने पूरा वीडियो शूट कर सकते हैं फ्रेंज इस phone का और एक खासी है थे कि इस phone में हमको दो speakers मिलते हैं यह जो फ्रांट में यह यह पीस है और फ्रेंज आपको बॉटन में तो एक speaker मिलता है फ्रेंज मैं आपको एक song play करके दिखाता हू कि हमको speaker का कैसा output मिलता है कि सुनिये अपर देखिए जब मैं यह speaker को close कर दे रहा हूं तो फिर फ्रेंज यह आ रहा है जो यह पीस का जो speaker है उससे और फिर जब मैं यह close कर दे रहा हूं यह आ रहा है जो bottom का जो speaker है उससे आउपूर्ट जयादा दें नहीं चलूंगा नहीं तो फिर से copyright पर जाएगा और फ्रेंज आखिर में आते हैं इस फोन के pricing के उपर फ्रेंज यह फोन अभी एमाज़न में 9999 रुपए में अभेले बगे और यह 464 GB वाला variant है तो फिर फ्रेंज 999 में यह फोन मेरे हिसाब से बेस्ट है क्योंकि हमको इस फोन में 14,000 इमेज की ब इस फोन में हमको front firing speaker मिलता है जो कि बहुत high budget में भी हमको नहीं मिलता और फ्रेंज इस फोन के back side में हमको 13 plus 13 यह camera combination मिलता है जिससे हम portrait shot खीच सकते हैं तो फिर फ्रेंज मेरे ही सबसे इस budget में यह best phone है अभी तक so friends उमीद है आपको टेनर जी का यह unboxing plus review यह वीडियो पसंद रहा होगा और friends ऐसे ही वीडियो आगे भी देखते रहने के लिए मेरे इस चनल को subscribe कीजिए इस वीडियो को like और share कीजिए और friends आगले में आपको कौन सा वीडियो चाहिए और मुझे जरूर बताना so friends बाई